आज की वीडियो में बात करने वाले हैं हम जीडीएस की जो है सिक्स मेरिट को लेकर। भाई चर्चा करेंगे कि भाई जीडीएस की जो आपकी, आपको पता है फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी सिक्स मेरिट लिस्ट अब आना बाकी है, ठीक है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, यहाँ पर जो फिफ्थ मेरिट लिस्ट का जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन बहुत समथिंग यहाँ पर समाप्त हो चुका है। जैसे कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स स्क्रीन पर जो दिखाई दे रहा है यहाँ पर यहाँ पर आपकी सिक्स मतलब छः तारीख छः दस दो हज़ार बाईस इसकी लास्ट डेट थी, ठीक है। अब यहाँ पर ऐसे में क्या हुआ फ्रेंड्स, आज की वीडियो जो होने वाली है बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है फ्रेंड्स। आपसे हमेशा की तरह रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको रियल एंड ऑथेंटिक जानकारी प्रोवाइड कराई जाती है। और वही वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना, लास्ट तक जरूर देखना यदि आपने जीडीएस का फॉर्म अप्लाई किया है तो, ठीक है। यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको इसके डिस्कस कराने वाला हूँ और साथ ही साथ में यहाँ पर फाइनल डेट भी यहाँ पर बताने वाला हूँ, ठीक है। जिस चीज़ का आपको बेसब्री से इंतजार था कि भाई सिक्स मेरिट लिस्ट की डेट बताइए कब आएगी, ठीक है, एक्सपेक्टेड डेट है ना, तो वो सारी चीज़ें इसमें डिस्कस करने वाला हूँ। तो मेरे पास न्यूज़ आ चुकी है और यहाँ पर मैं आपको अपडेट करने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स जैसे कि आपको पता है, आपकी जानकारी के लिए मैंने आपको बता दिया कि भैया यहाँ पर छः तारीख जो थी आपकी, वो आपकी फिफ्थ मेरिट लिस्ट की यहाँ पर लास्ट डेट थी, ठीक है। और फ्रेंड्स यहाँ पर अगर बताना चाहूँगा मैं आपको आपकी जानकारी के लिए, तो फ्रेंड्स यहाँ पर मेरिट लिस्ट में जो भी कैंडिडेट यहाँ पर सेलेक्ट हुए थे डीवी के लिए, ठीक है, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए, तो उनका यहाँ पर अब जो है समथिंग सब कुछ यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पर फ्रेंड्स यदि बात कर लेते हैं कि भैया इसमें फिफ्थ मेरिट लिस्ट में आपके जो ग्यारह हज़ार एक सौ इकतालीस कैंडिडेट सेलेक्ट हुए थे और मिनिमम यहाँ पर अब डाटा निकल कर आ रहा है। देखो भाई मैंने आपको पहले ही बताया था कि जब ये फिफ्थ मेरिट लिस्ट की प्रक्रिया यहाँ पर समाप्त हो जाएगी तो मैं आपको एक डाटा यहाँ पर प्रोवाइड कराऊंगा बिल्कुल जो रियल एंड ऑथेंटिक जानकारी के साथ। तो अब वो न्यूज़ निकल कर आ रही है ग्यारह हज़ार एक सौ इकतालीस में से यहाँ पर जो है ये, हालांकि ये डाटा मैंने ही आपको बताया था, इसमें जो ग्यारह हज़ार एक सौ इकतालीस कैंडिडेट सेलेक्ट हुए थे फिफ्थ में, क्योंकि हर स्टेट में हर सर्किल के जो मैंने पीडीएफ डाउनलोड किया था उसमें देखा था कि भाई इस स्टेट में कितने कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं और इस इस स्टेट में कितने कैंडिडेट सेलेक्ट हुए, उस प्रकार से उनको ऐड करके ये वाला जो डाटा आपका निकल कर आ रहा था। अब फ्रेंड्स यहाँ पर डाटा आपका निकल कर आ रहा है कि भैया फिफ्थ मेरिट लिस्ट में तो ग्यारह हज़ार कैंडिडेट सेलेक्ट हुए थे और उनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन यहाँ पर छः अक्टूबर तक यानी कि यहाँ पर समाप्त हो चुका है आपका, ठीक है। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर जो है कि ग्यारह हज़ार में से ग्यारह हज़ार एक सौ इकतालीस में से कितने फिफ्थ मेरिट लिस्ट में कैंडिडेट डॉक्यूमेंट्स के लिए क्वालिफाई हुए हैं, ये भी आपका सवाल है। तो यहाँ पर बने रहे वीडियो के अंत तक। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि आप लोग सपोर्ट सपोर्ट नहीं कर रहे हो, ठीक है। मतलब वीडियो देखते हो यार, ना तो लाइक करते हो ना चैनल को सब्सक्राइब करते हो। भाई देखो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दिया करो यार, उससे क्या मुझे भी मोटिवेशनल मिलता है ताकि मैं आप लोगों के लिए एक बेहतर यहाँ पर अपडेटें जो है प्रोवाइड करा रहा हूँ। किसी भी विभाग से रिलेटिव हो, देखो कोई सी भी चीज़ होती है यार, उसमें जो है टाइम भी लगता है और ठीक है, आपको पता है कि हर चीज़ मैनेज करनी पड़ती है। बट अगर मैं कुछ चीज़ें आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ ना तो उसमें कहीं ना कहीं ये चीज़ें है कि भाई वो बिल्कुल ऑथेंटिक ही जानकारी होती है, ठीक है। जैसे कि अभी तक आपने, यदि आप मेरे पुराने सब्सक्राइबर होंगे आपको पता होगा, ये सारी चीज़ें मैं यहाँ पर बिल्कुल राइट बताता हूँ, ठीक है। तो यार थोड़ा सा लाइक कर दिया करो, उससे मुझे मोटिवेशनल मिलता है कि ताकि आपको और भी अपडेट अच्छी अच्छी यहाँ पर जॉब से रिलेटेड प्रोवाइड कराता रहूँ, ठीक है। और अभी तक भी जितने डाटा यहाँ पर दिए हैं इस वैकेंसी के रिगार्डिंग वो सारे बिल्कुल रियल एंड ऑथेंटिक ही पाए गए हैं। इस बार भी यहाँ पर जो डाटा मैं बताने जा रहा हूँ बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर होने वाला है, ठीक है। तो देखो भाई ग्यारह हज़ार एक सौ इकतालीस कैंडिडेट आपके फिफ्थ MERIT LIST में सेलेक्ट हुए थे और डीबी जो है यहाँ पर समथिंग आपके सब जो है पास हो चुके हैं, मतलब कुछ कैंडिडेट यहाँ पर रिजेक्ट भी हुए हैं। और वो कौन से वाले कैंडिडेट थे जो रिजेक्ट हुए हैं? देखो भाई रिजेक्ट वाले कैंडिडेट एक तो वो थे जिन्होंने गलत तरीके से फॉर्म फिल किया था और नंबर ज़्यादा भर दिए थे, मतलब फॉर्म में फिल किए थे और अपना नाम लियाए थे मेरिट लिस्ट में, ठीक है। एक तो वो वाले वो वाले जो कैंडिडेट हैं रिजेक्ट हुए हैं। दूसरी बात यहाँ पर जो ट्रिपल सी एक कंप्यूटर डिप्लोमा होता है, ठीक है, वो भी यहाँ पर रिजेक्ट हुए, उनके पास नहीं था तो बस किसी कारण वहाँ पर उनको निकाल दिया गया है, ठीक है। और तीसरी कंडीशन क्या थी भाई, यहाँ पर एक चीज़ है कि जैसे कि आपकी मार्कशीट है ना, मतलब टेंथ की मार्कशीट है, तो उसके साइड में यहाँ पर फोटो नहीं आ रहा था। मान के चलो सपोर्ट डेट यहाँ पर मैं आपको बना के दिखा देता हूँ, ये आपकी टेंथ की मार्कशीट है, ठीक है, और यहाँ पर आपकी फ़ोटो नहीं है, है ना, उससे भी कैंडिडेट रिजेक्ट हुए हैं, ठीक है। ये मेरे पास अभी एक मॉर्निंग में कॉल आया था कि भैया जी मुझे यहाँ पर जो है रिजेक्ट कर दिया गया, मेरी जो टेंथ की मार्कशीट है उस पर मेरा फ़ोटो नहीं था, वो उस कारण मुझे बाहर कर दिया गया है जीडीएस में। वंदे की अगर बात करते हैं, उनकी जो ओबीसी कैटेगरी से थे 95 थे, ठीक है। और अगर बात करें किसी स्टेट से तो यूपी सर्किल के सी थे, ठीक है। तो इस प्रकार से उनको रिजेक्ट कर दिया गया है। तो भाई काफ़ी सारी जो प्रॉब्लम थी वो, हाँ एक चीज़ कह सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर जो कैंडिडेट ऑफ नंबर रिजेक्ट किए गए ना, वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा संख्या में रिजेक्ट किए गए हैं, ठीक है। ग्यारह हज़ार में से मिनिमम पाँच हज़ार कैंडिडेट ही यहाँ पर क्वालिफाई हुए हैं फ्रेंड्स। ये देख यहाँ पर डाटा निकल कर आ रहा है, मतलब ग्यारह हज़ार में से पाँच हज़ार कैंडिडेट आपके फिफ्थ MERIT LIST में डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए क्लियर हो चुके हैं। हर स्टेट का मेरे पास डाटा आ चुका है। अब यहाँ पर ये कंफर्म करना है कि भैया सिक्स MERIT LIST का क्या कार्यक्रम रहेगा, मतलब कुछ का तो डाउट यही है कि भैया अब तो आएगी नहीं, मतलब ठीक है, ये भी डाउट है। और आएगी तो कट ऑफ क्या रहने वाला है, क्या इस बार भी कट ऑफ हाई जाना? देखो वो कट ऑफ तो इस बार हाई नहीं जाने का आपका, ये तो यहाँ पर श्योर है। देख इसमें फ्रेंड्स अगर देखोगे तो यहाँ पर भी ये मध्य प्रदेश की जो लिस्ट है ना, तो जो आपका फिफ्थ MERIT LIST में जो है कट ऑफ हाई गया आप कह सकते हो। ओबीसी का 95.90 है ना, मतलब 90 ही प्लस है। जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि भाई फिफ्थ मेरिट लिस्ट जो आएगी ना उसमें 90 प्लस रहने वाला, तो 90 प्लस यहाँ पर कट ऑफ गया है। अब बात कर लेते हैं कि भैया कोई तो मतलब ऐसे ऐसे कमेंट्स आते हैं फ्रेंड्स कि मतलब इस स्टेट का कट ऑफ कम करवाइए या उस स्टेट का कट ऑफ इतना ज़्यादा क्यों जा रहा है। अब देखो भाई यहाँ पर एक चीज़ है, मुझे अपडेट मिलता है मैं आपको प्रोवाइड कराता हूँ, ठीक है। अब इसमें मेरे हाथ में बात नहीं है, मतलब मेरे बस में नहीं है कि हाँ भाई इस स्टेट का कट ऑफ मैं कम करवा सकता हूँ, ठीक है। वो आपके ऊपर डिपेंड है कि भाई अगर आपको यही जॉब चाहिए इसकी तो आपको सिर्फ अच्छी करनी चाहिए थी। मतलब अगर आपके परसेंटेज भी 90 प्लस होते तो भाई अब तक तो जॉब ले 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 होते, मतलब इसमें मतलब एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय बन चुके होते आज की डेट में अगर देखा जाए तो, अगर आपके 90 प्लस परसेंटेज होती तो टेंथ टेंथ में, ठीक है। तो वो तो आप आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने कितना परफॉर्मेंस मतलब कितनी मेहनत टेंथ में की है या नहीं की है, ठीक है। तो ये तो मेरे मेरे मतलब मेरे जो आप बोल रहे हो कि भैया जी इस स्टेट का कट ऑफ कम कराइए, तो यार देखो ये चीज़ें सब मेरे उसमें अंडर में नहीं है, अगर होता तो मैं कट ऑफ कम करवा देता, ठीक है। तो आपको पता है कि भाई हम हमारे पास अपडेट रहता है, वो चीज़ें आपको प्रोवाइड कराते हैं। हाँ इतना है कि भाई थोड़े जो अपडेट होती है ना वो आगे पीछे हो जाती है, ठीक है। जितनी मेरिट आई है जो एक्चुअल डेट बताई है उस पर तो नहीं आई है, बस उससे पहले एक दो दिन पहले आई हैं, ये सारी चीज़ें हो जाती हैं, ठीक है। तो देखो अगर मैं आपको बिल्कुल रियल एंड ऑथेंटिक बिल्कुल सटीक जानकारी बताऊंगा कि भैया मान के चलो यहाँ पर एग्जाम्पल की 26 तारीख को ही आपकी सिक्स मेरिट लिस्ट आनी है, तो वो ऐसा कोई निश्चित मतलब यहाँ पर ये नहीं कह सकता कि हाँ आनी है, भाई आगे पीछे भी हो सकती है। तो ये सारी चीज़ें भाई आप अच्छे खासे मतलब यहाँ पर यार पढ़े, मतलब ये मान के चलो नॉलेज है तो ये चीज़ें नहीं इम्पॉसिबल है, ठीक है, पॉसिबल नहीं हो सकती। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अब बात कर लेते हैं मुद्दे की कि भैया जी सिक्स मेरिट लिस्ट आएगी, ये तो कंफर्म है, ठीक है। अब आएगी कब? तो देखो सपोज that यहाँ पर जो आपका अब समथिंग प्रक्रिया यहाँ पर समाप्त हो चुकी है, बट यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा फ्रेंड्स। यहाँ पर ये मान के चलो टू वीक यानी कि दो सप्ताह तक, यानी आपको दो वीक तक यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा, क्योंकि ऐसा है ना यहाँ पर जो कैंडिडेट थे वो नंबर ऑफ संख्या ज़्यादा थी और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में भी अभी प्रक्रिया चल रही है। ऐसा नहीं कि कैंडिडेटों को बुलाया जा रहा है और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन चल रहा है, ऐसा नहीं कह रहा हूँ मैं। यहाँ पर जो उनके डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट कलेक्ट मतलब किए हैं कलेक्ट, उनको अथॉरिटी जो है अभी वर्क में मतलब प्रक्रिया तेज है, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ पर समझ तक समझ सकते हो कि कितना काम रहता है विभाग के पास। तो यहाँ पर दो दो वीक तक तो कोई आपको किसी भी प्रकार का कुछ देखने को नहीं मिलेगा, बट इतना है कि आपके इस लास्ट मंथ के वीक तक आपको यहाँ पर आपकी सिक्स मेरिट लिस्ट देखने को मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं कि भैया कट ऑफ, कट ऑफ क्या रहने वाला है। देखो भाई इस बार जो लास्ट भी हो सकती है ये मेरिट लिस्ट, और आपका 80 से प्लस 90 के अब प्लस यानी कि कट ऑफ रहने वाला, यानी कि 80 प्लस 90 प्लस के इस अराउंड आपका कट ऑफ रहने वाला है, ठीक है। और बात कर लेते फ्रेंड्स कैटेगरीज वाइज बूझोगे कि भाई इस कैटेगरी का कितना रहेगा। तो देखो भाई यहाँ पर कैटेगरी जो है आपकी वो मायने नहीं रखती है, आपका मायने रखते हैं परसेंटेज, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ें निकल कर आती हैं और इसकी एक्सपेक्टेड डेट यहाँ पर अभी जो है अनाउंसमेंट कर दी गई है कि भाई जैसे कि मैंने बताया कि यहाँ पर लास्ट वीक तक आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो आपका ये चल रहा है भाई इस समय आपका अक्टूबर, यहाँ पर आपका चल रहा है ये अक्टूबर। तो फ्रेंड्स समथिंग समथिंग अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो आपको नवंबर के या फर्स्ट वीक में या आपके अक्टूबर के लास्ट वीक में सिक्स मेरिट लिस्ट देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो आप वेट करिए, ठीक है। और अच्छे से अगर किसी और अदर एग्जाम की अगर तैयारी कर रहे हो तो फ्रेंड्स उस पर भी आप अपना फोकस बनाए रखें। देखो भाई ज़िंदगी में जो है लाइफ में हार जीत तो होती रहती है, ठीक है। यार ये जॉब नहीं मिली तो काफ़ी और काफ़ी सारी जॉब हैं अदर अदर जो डिपार्टमेंट हैं, ठीक है। और आपको पता है कि अगर यहाँ पर ये चाहते हो कि हमें कुछ मेहनत नहीं करनी इसी जॉब में मतलब सिलेक्शन लेना, यही हमारा ड्रीम है जीडीएस में, तो आप भाई यहाँ पर आपने अगर मेहनत की होती, मतलब टेंथ में, टेंथ की जो क्लास होती है अपनी कक्षा दस में, ठीक है, अगर बोलूँ तो उसमें अगर आप अच्छे से मेहनत किया होते, अगर नाइन्टी प्लस भी होती तो यार अब तक तो जॉब ले लिया होती जीडीएस में आप, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, निराशा मत होना, डिमोटिवेट मत होना यार, ठीक है। ये चीज़ें होती हैं लाइफ में। I hope की वीडियो पसंद आई तो वीडियो को यार लाइक जरूर कर देना, और भाई आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। भाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो और वीडियो देखते हो लाइक भी नहीं करते हो, ठीक है। इन चीज़ों का कुछ पैसा वैसा थोड़ी ना लगता है यार, लाइक वाइक कर दिया करो यार अपने भाई को, ठीक है। और भाई ऐसे सपोर्ट बनाए रखें। मिलेंगे फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ बहुत जल्द। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।